हाई प्यार बच्चो विल्कम तु मायद विद राजेश आज हम आपके सामने CHS 2020 के प्रेप्रेशन की बात करेंगे तो आज हम हिंदी सब्जेक्ट डिसकस करेंगे चुकि बहुत सारे बच्चों का रिक्वेस्ट यही बार बार आ रहा था चुकि बहुत सारे बच्चों ने अपना रिक्वेस्ट किया कि सर जरूर वीडियो बनाएं CHS का चुकि आपका जो एक्जाम है वह सितंबर तक संभावित हो जाएगा तो अपनी प्रिप्रेशन सुनिश्चित कीजिए तो आपसे देखिए हम आपको जो है एक दम फ्री क्लास प्रिवाइड कराएंगे चुकि बहुत सारे जो है आपको क्वेरी थी सर सब्जेक्ट जो है हिंदी भी बनाएए वीडियो मैद भी बनाएए सर अप जो है इसका जीके का भी पार्ड बनाएए इंग्शी स्का भी बनाएए तो बहुत सार आपका रिक्वेश्च बहुत सारे बच्चे जो है कुमेंट किये तो मैं उनके लिए बस इतना ही कहना चाहूँगा कि मैं आपसे आपकी कोचिंग फ्री आपको मिलेगी पर आपको बस इतना ही विएक करना है आपसे कुछ हमज़े नहीं चाहिए सिब आपको इतना करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है वीडियो को लाइक और सेर कीजिए जो आपके फ्रेंड हैं उन तक सेर कीजिए जो इस एक्जाम की प्रेपेशन कर रहे हैं वहां तक सेर कीजिए उनके पास भी वीडियो पहुचा वह भी अपनी तयारिक इस लाग डाउन में घर बैटकर कर सके ठीक है और ध्यार रगना है इस सैनल पर जैनल पर जैनल की भी तयारिक कर आईजिए जो नौदे वीडिया लेकी 2020 की तो जो भी आपके भाई बहन है और ज करूंगा तो आज में हिंदी को डिकॉस कर रहा हूँ इसके बाद जो है देखिएमिए मैद को भी तो हिंदी को हम डिसकस कर रहे हैे हिंदी हम लूब पहले पढ़ेंगे वर्न माला क्या पढ़ेंगे वर्न माला तो 우리uito सेुर्ण आया था और आऑ लोग बिस्कस भी करेंगे question कैसे आये थे तो आई यह में स्टार्ट करते है wordmala तो हिंदी का जो पार्ट है wordmala क्या है तो पहला सब्द आएगा word learners? वर्ण क्या है? ज़्यादा डीफ में नहीं चलेंगे fix है याथ सै थ्यान थोड़ा से ध्यान रखेंगे तो अच्छी रॉलिज आपको मिलेगे देखिए वर्ण किसे कहते हैं तो वर्ण की परिभासा से बात करें तो पहले हम आएंगे भासा पे तो भासा अगर सब देखें भासा जो है भासा की सबसे छोटी नौखिक इकाई क्या होती है ध्वानी होती है ध्वानी है और भासा की यही ध्वानी क्या बन जाती है जब ध्वानी जो होती है ध्वानी का मलब जो हम प्रोनाउंस करते हैं जो भी बोलते हैं वही क्या है वही एक क्या है ध्वानी है जैसे मैं बोलू का तो यह क्या है यह की ध्वानी है लेकिन इखी इसी को हम लिखित रूप में लिख दें अलब भासा की सबसे चोटी ह माइं है दोनी यहां से बनता है सिम्पोध पूछ लेता है भासा की सबसे छोटी इकाई तो आपका answer क्या है गस भासा की सबसे छोटी इकाई पर पूछेगा तो बच्चे आपको इसे वितना ही ध्यान रखना है तो आप वर्ण माला लगाएंगे वर्ण माला नहीं वर्ण तो आप क्या लिखेंगे यह है भासा की सबसे छोटी सबसे चोटी मौखी की काई कौन सी है तो आप लगाएंगे द्वनी को क्या लगाएंगे द्वनी को तो भासा की सबसे चोटी काई क्या है द्वनी है मौखी की काई है भासा की सबसे चोटी काई क्या है वर्न है लेकिन अब वर्ण की परिभासा की बात करेंगे वर्ण किसे कहते हैं तो वर्ण की बात करेंगे तो लिखेंगे भासा की सबसे छूती इकाई इकाई ध्वन की लिखित रूप को लिखित या चिन्यत रूप को ध्यान रखना है लिखित रूप को वर्ण कहते हैं क्या कहते हैं वर्ण कहते हैं तो प्यारे बच्चों आपको इसे इतना ही शमज़ना है कि भासा की जो सबसे छोटी मौकी की काई है वह ध्वनी है तो भासा की सबसे चोटी मौकी की काई की लिखित रूप को मालब उसको लिख दें जैसे मैंने आप जो कोई बोल रहा है का तो का क्या है भासा की सबसे चोटी काई है यह क्या है आपका वर्ण है लेकिन अगर आपसे कोई कहे इसी की लिखित रूप को तो इसी को जब लिख दिया जाता है तो वहाँ बन जाता है वर्ण लेकिन अगर आपके कहें कि मौकी की काई तो वो ध्वनी है मतलब हम से बोल रहे हैं वो इसी को लिख दिया जाएगा तो वर्ण यहाँ से परिभासा की सबसे छोटी इकाई यारा अगर करते सबसे बहुती आगे हम लोग अब देखेंगे तो आप आगे देखेंगे वर्ण माला हम बात करेंगे क्या वर्ण माला क्या है आभी तक हम लोग वर्ण देखें तो वर्णों के देखें वर्णों के वर्णों के दिश्री को दिवस्थित कर दिया जाता है वर्णों के दिवस्थित विवस्थित रूप को रूप को वर्ण माला कहते हैं क्या कहते हैं वर्ण माला कहते है तो प्यारे बच्चों बहुत ही आसान है वर्ण माला किसे कहते हैं वर्ण माला क्या है वर्णों के जो वर्ण अभी हम पढ़े क्या है भासा की सबसे छोटी काई थी उसी के लिखित रूप इसके क्या है बिवस्थित रूप को तो वर्णों के बिवस्थित रूप को क्या कहते है वर्ण माला कहते है तो important point है बिवस्थित रूप अगर इसी को बिवस्थित कर दिया जाएगा जैसे आप जानते है, पहले स्वर को लिखा जाता है, फिर वेंजन को लिखा जाता है आ के बाद आ आ आता है, तो यहां एक बिवस्तित क्रम है, इशी को वर्ण कहते हैं तो अब हम लोग पढ़ेंगी वर्ण माला, ठीक है? तो वर्ण माला देखते हैं अच्छे तरीके से तो वर्ण माला को कितने भागों बाटा गया प्यारे बच्चों वर्ण माला तो वर्ण माला को जो है तो वर्ण माला वर्ण माला की कौन कौन से फरकार होते हैं वर्ण माला जो है, दू भागों बाटा जाता है एक होता है आपका बच्चो स्वर क्या होता है स्वर दूसरा क्या होता है बच्चो वेंजन क्या होता है वेंजन पहला होता है स्वर और दूसरा होता है टेंजन अगर हम स्वर क्या है तो ये जो है स्वतंत रहे क्या है स्वतंत रहे और ये क्या है स्वतंत रही है मरलब ये स्वतंत नहीं अकेला इसका कोई वस्तित नहीं ये दूसरी के सहारे से बोला जाता है मरलब ये तो किसी का सहारा नहीं लेता मरलब जो फ्रीडम है एकडम free है, वो किसी के सारे नहीं है, तो वो swatant है और यह क्या है? सवतant नहीं है तो यह क्या है? सवतant नहीं है पहले हम देखेंगे स्वर, फिर देखेंगे वेंजन, तो स्वर किसे कहते हैं हम? यहां लिख देते हैं definition ठेकें, एकडम Simple भासा में और आप लोगों ध्यान भी रखना है सबसे सिम्बल भासा में हम लोग कैसे देखेंगे ठीके अब देखिए हम बोलते हैं तो क्या होता है जीवा होती है जीवा अगर क्या है जो आपका internal भाग है जिसमें आपका क्या आजाता है ताल्यू आता है कंट आता है और आपका दंत आता है आपका जो है वह ऊस्ट आता है इन किसी भाग को न चूए अब ध्यान अगर्जने वाग यंत्र है वाग यांत्र मलब जो वाई प्राण मलब जो फेपड़े से वाई निकलती है वह जो है मुख की किसी भाग को ना टच करें तो आपको द्यान यहां लिखना है तो यहां प्रस्ट इसका कैसे डिफनेशन लिखेंगे वेद्वनिया वेद्वनिया क्या पच्छों वेद्वनिय यह य कि आपंचों वेद्वनिया यहां लिखना है ऐसा फूजा से लिख देना सवर्ण वेद्वन बनाते हैं यह जिनका जिनका वृचार उच्चारन करते समय उच्चारन मलब बोलते समय उच्चारन परते समय वाग यंत्र से वाग यंत्र मलब वाई प्राण वाग यंत्र से निकलने वाला वाई प्राण मुख के किसी भाग को छुए बिना निकल जाए निकल जाए निकल जाए सर कहलाता है सर कहलाता है तो सिंपल सा बात है एक दम सिंपल डिफनेशन है कुछ भी नहीं करना है मलब जब हम बोलें तो हमारा जो वाग यंत्र है मलब जहां से ध्वनिया उत्पन होती है वो जो ध्वनिया है उसी को वाई प्राण बोला जा रहा है वो वाई प्राण मुख के किसी अंतर अंदर के किसी भाग को ना टच करे मलब आपके कंट करना टच करे तालू को ना टच करें दंद को ना टच करें ओड को भी ना टच करें तो स्वर यहां लिख देना है स्वर धनिया थोड़ा से द्यान रखना है स्वर वे धनिया है जिनका उच्छारण करते किसी भाग को यहां लिख देना है चुए बिना निकल जाए स्वर कहलाता है अब यहां से ऐसा भी इसकी दूसरी डिफिनेशन भी लिख सकते हैं कि स्वतंद रूप से स्वतंद रूप से सबसे सिंपल भासा स्वतंद रूप से बूली जाने वाली धनिया स्वर कहलाती है तो सिंपल भासा इसका और एक लिख सकते हैं दिसी डिफिनेशन भी लिख सकते हैं स्वतंद रूप से बूली जाने वाली धनिया स्वर कहलाती है तो ऐसा भी डिफिनेशन बना सकते हैं वे धनिया जिनका उचारन करते समय किसी अन्वन का वन की सहाथा से ना बोली जाएं मलब वे धनिया जो किसी अन्वन की सहाथा से ना बोली जाएं उन्हें हमश्वर कहते हैं अगर हम वेंजन की बात करें तो वेंजन की बात करें तो सेम इसके उल्टा हो जाएगा तो यहां से सेम लिख देना है वे धनिय लेकिए बेंजन यहां लिख देना बेंजन वे धनिया है जिनका उचारण करते समय वाग यंत्र से निकलने वाली वाई प्राण मुख के किसी न किसी भाग को छू कर छू कर छू कर निकले बेंजन कहलाती है यहां इसकी डिफनेशन सबसे अच्छा बोल सकते हैं वे धनिया वे धनिया जिनके उचारण में जिनके उचारण में अन अन वर्ण की सहायता लीजाय सहायता लीजाय वेंजन कहलाते हैं वेंजन कहलाते हैं ध्यान रखना है इनमें सिंपल सा ध्यान यह रखना है बच्चे कि वे धनिया है जिनका उच्छारण करते समय वाग यहन से निकलने वाले वाय उप्राण मुख के किसी न किसी भाग को छूप कर निकले छूप अगर निकलेगा तो वहां क्या हो जाएगा वेंजन कहलाएगा और सिंपल सा धिफनेशन और दे सकते हैं कि वेंजन वे धनिया है जिनका उच्छारण करते समय अन्य वर्ण की सहायता ली जाएगा जैसे आप देखेंगे आ लिखेंगे इसमें कोई वर्ण नहीं है का आप देखेंगे कोन आ रहा है का आप देखेंगे तो यह देखेंगे प्लस आ लिखेंगे तो का एच देखो इसमें किसका सहारा लिया गया अन्य वर्ण का तो यहां बोच सकते हैं किसका सहारा लिया जाए स्वर की सहायता से बोले जाने वाले धनिया ऐसी धनिया जो अन्य उनको बोलने में स्वर की सहायता ली जाए तो वे वेंजन कहलाती है तो अन्य वर्ण किसकी सहायता ले है मणलब जो है वह वेंजन किकी साहएता Luyan की मलब स्वर की साहएता ले तो यह कहान की साहएता से बूला जा रहा है का अगर हम खा लिखे हैं में तो ऐसा खा भी लिखा जाएगा खा आधा यहां अलगादें हलन्ट मलब आधा ban कि जाता प्रकार के होते हैं यहां से प्रस नुठा दिया था तो हम लोग अब देखेंगे स्वर कितने प्रकार के होते हैं इसको देखते हैं तो आई हम लोग देखते हैं स्वर स्वर मुख्यता तीन प्रकार के स्वर कितने प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के अब देखिए कौन-कौन से तीन प्रकार है कितने प्रकार के होते हैं स्वर तीन प्रकार के तो आपका यहां से एक प्रस्न हो जाता तीन प्रकार के पाया जाते है तीन प्रकार के तो अगर प्रसना आ जाएगा बच्चों की स्वर कितने प्रकार के होते हैं तो स्वर तीन प्रकार के होते हैं तो आज हम यहीं तक देखेंगे स्वर तक आगे भी थोड़ा से ध्यान रखने वीडियो को ज़्यादा लॉंग नहीं बनाएंगे second part भी इसका आजाएगा तो आई हम लोग देखते हैं स्वर कितने प्रकार के होते हैं तो स्वर की अगर हम बात करें तो स्वर तीन प्रकार के होते हैं सबसे पहला प्रसन आपका यहीं हो जाएगा स्वर कितने प्रकार के तीन प्रकार के कौन-कौन से इसको बोलते है हरस्व सर या लगुस्वर हरस्व या लगुस्वर कहा जाता है फिर दूसरा होता है दीरगस्वर दीरगस्वर टीक तीशरा होता है प्लुटसर प्लुटस्वर सर के किपने प्रकार है आप बच्चे स्वार के 3 प्रकार हैं कितने प्रकार हैं ? कौन-कौन से हैं ? हरश्वस्वर, दीरगश्वर, प्लुतुश्वर अब पसना आता है बच्चो कि स्वर कितने होते हैं ? हम एक एक पार्ट को देखेंगे इसी में आप सु गते ग्राइज कर देंगे इसको classify कर देंगे कौन हसवर है हसवर कौन से दिर्वश्वर है कौन से plusवर plusवर आपका सबसे अलग होता है अगर हम बात करें जैसे आप बोलते हैं किसी सवर को बोलने में बहुत ज़ादा अन्य सवरों की तुलना में ज़ादा time लिया जाए कई गुना लिया जैसे ओम करते जाएं तो ओम क्या है आपका सवर है लेकिन ये plusवर में आता है तो सवर कितने प्रकार के होते हैं सवर कौन कितने होते हैं अगर हम सवर की बात करें बच्चे तो सवर जो है आपका मुखता जारा होता है आपका प्रस्ण हमेशा आएगा स्वर जारा होता है तो स्वरो की संख्या कितनी होती है बच्चो जारा सबसी important question, very important अब बोल सकते हैं important, most important स्वर कितने होते हैं, आपकी प्रस्ण हो सकता यही आजाए तो स्वर कितने होते हैं, जारा होते हैं आपकेंगे और बच्चे की 13 भी होते हैं चलिए हम दोनों को देख लेते हैं और क्या होता, कौन-कौन से स्वर होते हैं तो बच्चे यह देखिए आप देखते हैं अ-ई-ई-ई-उ-- लि-ठी आप यहां से देखते हैं बच्चे तो क्या हो जाता है अब अच्छे गीने कितने श्वर है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा अरे तेरा पसर हो गया लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है बच्चे चौक तो जाते हैं तेरा स्वर तो बता देते हैं लेकिन अगर कोई आपसे पूछता है कि स्वर कितने होते हैं तो आपको जारा ही बताने है ऐसा क्यों आज हम बात करते हैं देखिए ये जो दो हैं इनको स्वर की स्डेह में नहीं रखा जाता रखा गया है, सही देखा जाया लेकिन अब इनको क्या नाम दिया जाता है अभी हम एक एक चीज़ की बात करेंगे इनको जो बोला जाता है अयोगवा धनिया क्या बोला जाता है अयोगवा इसको बोला जाएगा अयोगवा अयोगवा धनिया तो सिंपल से ध्यान लखेंगे इसको क्या बोला जाता है तो पहरे बच्छी इसको क्या बोला जाता है अयोगवा अयोगवा ध्वनिया ये देखिए अयोगवा ध्वनिया आपको थोड़ा से जादा डेटेल हो जा रहा है बर थोड़ा से आपको बताना जरूरी था आयोग वह ध्वनिया का मतलब होता है ऐसी ध्वनिया जो सिर्फ स्वर के साथ जुड़े वेंजन के साथ इनका जुड़ाव नहीं होता है ये ध्वनिया वेंजन के साथ नहीं जुड़ती है तिहां रखना है जैसे मैं आपसे कहूं आ का मतलब होता है नहीं वैसे जैसे मान अपमान आका मलब ना मान रखने वाला तो उसी लिए ये सब गुना करात्मक होता है नहीं आका अर्थ देता है नहीं आयोग मने जुड़कर देखी यहां से तीन सब्दों से मिलकर बना है प्लस वहा मलब वहन करना तो ऐसी ध्वनिया जो क्या होती है वहन नहीं होती है किसके साथ किसके साथ वहन नहीं होती है विंजन के साथ विंजन के साथ ये किसके साथ जुड़ती है ये ध्वनिया सिर्फ ध्यान रखना है सिर्फ स्वर के साथ जुड़ती है साथ जुड़ती है अभी बहुत सारे बच्चों का डाउट होगा ये क्या मतलब है जुड़ती है जैसे बच्चे ध्यान रखना है जैसे हम लिख दिए कंगन अब बच्चे कहेंगे ये तो है अन अनिकी बिंदी लगिए तो जुड़ा हुआ है बड़ वच्चों को ध्यान इतना रखना है जब इसका हम कहेंगे अलग से चंद्रिछेत का आज वायागा बिंदी यहां रगनी चाहिए थी तब कहते हैं यह वेंजन के साथ जो गई है बड़ यह यहां अलग कर इसका यहां जुड़ा होता है तो इसलिए कहते हैं कि जो आयोगवाध हनिया होती है वो वेंजन के साथ नहीं जुड़ती लेकिन सारे स्वर जो होते हैं वेंजन के साथ जुड़ते हैं इसलिए ग्यारा स्वर ही माने जाते हैं दो स्वर को हम नहीं मानते हैं यह अग्योगवाध हनिया इसलिए आपके पास 11 स्वर हैं और 13 स्वर नहीं माने जाते ठीक है, तो आपको यह समन्ज में आया होगा अब हशस्वर कौन से होंगे दीरगुसवर की बात हम करते हैं हशस्वर की बात करें तो हशस्वर का मतलब होता है जो स्वतंत हों देखे ये भी नहीं होता है यहां समें बात करें हसस्वर एक एक कटेग्राइज करते हैं यह होता है इसमें कौन-कौन सा भी लिखते हैं इसको ठीक है इसे में अलग-अलग है कौन-कौन से हसस्वर हैं कौन से देर्विस्वर हैं अप्तिलु सर की बात आगे करते हैं तो सबसे important question मैं एक बार repeat कर रहा हूं स्वर तीन प्रकार के होते हैं स्वर की संख्याई 11 होती है स्वर में दो ऐसे वाते हैं स्वर जो आयोगवा होता है आयोगवा सिप किसके साथ जुड़ता है स्वर के साथ जुड़ता है वेंजन के साथ नहीं जुड़ता है इसलिए हम 11 स्वरी माने जाते हैं 13 स्वर हम लोग गिनने में तो लगता है तो आयोगवा बच्चों को समझ में जरूर आ रहा है समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और उपने फ्रेंट तक सेर जरूर करें सेर करिए तो हमें भी मोटिवेशनल मिलेगा और आगे वीडियो जरूर बनाएंगे ठीक है जरूर ज़्यादा ज़्यादा इसको सेर कीजिए और बच्चों तक इसको पहुँचाईए तो आपकी ये जिम्यदारी है तो आई हम दोग गेखते हैं हरस्षवर कौन कौन से है हरस्षवर इसमें आपका हो जाता तो हरस्षवर में ये चारे आते हैं ये जो हरस्षवर में कहे जाते हैं कौन कौन से आते हैं आपके हर स्वर में ये रखे जाते हैं लेकिन ध्यान रखना है हर स्वर क्या है ये मात्रा के आधार पर रखा गया है इसको ध्यान रखना है हर स्वर को क्या बोलते हैं एक मात्रिक भी बोलते हैं इसमें मात्रा क्या होती है एक होती है तो एक मात्रिक स्वर भी बोल देते हैं एक मात्रिक स्वर बोल देते हैं क्या बोल देते हैं एक मात्रिक स्वर भी बोल देते हैं या मोल स्वर भी बोल देते हैं इन्हीं को हम क्या बावर बोल देते हैं गूरू अब देखिए यह हो जाता है हस्वर अगर हम दीरगुस्वर की बात करें तो दीरगुस्वर दीरगुस्वर या उसी को द्वी मात्रिक भी बोलते हैं द्वी मात्रिक या इसी को और क्या नाम दे दिया जाता है गूरू आप जब इसको पढ़ेंगे छंड उगारा में तो वहाँ सब्द आता है गुरू इसको क्या बोलते हैं? आपका लगु ठीक है? गुरू तो इतनी इसकी और बहुत नाम है और इसको संदी स्वर भी कहा जाता है ये सब हम बात करेंगे आगे जाकर संदी स्वर क्या है? स्वर में हम लोग पढ़ेंगे संदिश्वर में पढ़ेंगे इन में कौन-कौन से होते हैं मतलब अब इनको हटा देजिए तो क्या-क्या बचता है आपका आ इ बड़ा ओ ए ए ओ इतने आपके क्या बचते हैं तो देखिए इधर 4 हो गया और इधर कितना हो गया 6 तो 6,4,10,1 और छूट रहा है ए, ए, ओ, ओ, अव, छूट रहा है इतनी आपके क्या रखे जाते हैं दीर्गिश्वर में रखे जाते हैं किसमें रखे जाते हैं दीर्गिश्वर में रखे जाते हैं तो इनको बोलने में इसमें ज़्यादा समय लगता है इसलिए ध्यान रखना इनकी तुल्णा में इसमें ज़्यादा समय लगता और ये मात्रा भी लगाता जैसे मैं बोलू गा है तो ग।शचने एगर बड़ा की मात्रा हो जाए गा तो ध्यान रखना प्रोनाइंस करने में टाइम ज़्यादा लेता है इसलिए इसको दीर्ग-सwar या द्वी-मात्री-र्थ-swar या इसको जो है, गुरु-श्वर भी बोला जाता है, या शंदिश्वर भी, बोला जाता है तो आई होब बच्चो या आपको video पशंद आberg और होगा, video पशंद आज़ा होगा तो video को like करें, channel को सब्सक्राइब जरूर करें तो आगे की वीडियो कल हम हिंदी पे लाएंगे चुकि ज़्यादा लॉंग वीडियो हो जाएगा तो बच्चे कम देखते भी है कल हम प्लुच सवर और आपका जो है बेंजन सवर खंप्लीट कर देंगे तो ये जो वर्ण माला होगा वो हो शकता है कल तक खतम हो जाए वर्ण माला खतम होते ही हम जो है संग्या और संग्या के प्रकार्ज जो आपसे दो से तीन क्वेसन संग्या से पूछा है पि विसेशन पढ़ा देंगी फिर आपका लिंग और वचन पढ़ा देंगी और ध्यान रखना लिंग और वचन से भी question आये हुए हैं जैसे आपसे मैं कहूं कहार का आया था कुमहार का कुमहार का प्रस्ण आया था कुमहार का इस्त्री लिंग क्या होगा कुमहारिद तो ये सारे प्रस्ण ऐसे पूछे जाते हिंदी में तो वीडियो को आपका जो हम पेपर एनालिसिस जरूर किये हैं और पेपर को अच्छे से एनालिसिस करके हम आपको पढ़ा रहें जो टॉपिक से क्वेस्टन अभी आपसे हम बात किये थे कि बेंजन के अस्वर के कितनी प्रकार होते हैं इन प्रकार यह प्रसंद आपकी एक्जाम में आया था तो आपको जरूर जाकर पेपर को देखे तो आपको लगेगा हुब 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 वही सीजे पढ़ाए जा रही तो आपका कॉस्टन सॉल्व होता जाएगा आई होब आपको सारा चीजी पसंद आया होगा वीडियो चलो आगे हम देखते हैं कर मिलते हैं प्यारे बच्चो इसी उमंग और इसी जोस के साथ थैंक यू